Hello good morning students. आज अपने इलेक्ट्रॉनिक्स में डिस्कस करेंगे DC analysis of differential amplifier. इससे पहले लेक्चर में अपन ने किया था कॉन्फ़िगरेशन ऑफ differential amplifier, जिसमें चार प्रकार के कॉन्फ़िगरेशन थे: dual input balanced differential amplifier, dual input unbalanced, single input balanced और सिंगल इनपुट अनबैलेंस्ड। तो इस टॉपिक को और अपन लिख सकते हैं कि calculating operating point, calculating operating points. Operating points अपने पास होता है आईसीक्यू, कलेक्टर जो करंट है वहां पर आईसीक्यू। तो सबसे पहले इसमें अपन यूज लेंगे जो differential amplifier है उसका सर्किट डायग्राम। differential amplifier का सर्किट जो डायग्राम है वो किस प्रकार से होता है, देखो जैसे दो इसके अंदर आइडेंटिकल ट्रांजिस्टर होते हैं, ये इसका बेस, ये इसका कलेक्टर और ये इसका एमिटर। ऐसे ये इसका कलेक्टर, ये इसका बेस और ये एमिटर। फिर अपन क्या करते हैं, सभी में एक रेजिस्टेंस ऐड करते हैं। इसमें भी ऐसे ही रेजिस्टेंस ऐड करेंगे अपन और इन दोनों को अपन कपल्ड करके और प्लस वीसीसी पावर सप्लाई में ऐड कर देते हैं। इस रेजिस्टेंस का नाम होगा आरसी, ये भी कैसा आरसी। ये दोनों देखो आइडेंटिकल ट्रांजिस्टर हैं तो आरसी आरसी हो गए दोनों। एक यहां रेजिस्टेंस ऐड करेंगे अपन और यहां वोल्टेज सोर्स लगाएंगे अपन, और ऐसे ही यहां एक रेजिस्टेंस ऐड करेंगे अपन और यहां एक आर इनपुट सोर्स लगाएंगे। ऐसे यहां इन दोनों को अपन कपल करके, इनका कपलिंग करके और अपन यहां एक रेजिस्टेंस ऐड करेंगे जो क्या होगा, plus sorry minus V E E. अब देखो इस ये जो रेजिस्टेंस है इसका नाम अपन देते हैं आर एस, यानी सोर्स का रेजिस्टेंस। ये भी आर एस सोर्स का रेजिस्टेंस। अब देखो यहां अपन dc एनालिसिस पढ़ रहे हैं और जो सोर्स है वो अपने पास ac है, तो इन दोनों एसीज को आप हटा दीजिए, ac जो सोर्स है, और यहां पर अपन क्या करेंगे, dc कनेक्ट करेंगे।
यहां पर अपन ने dc सोर्स लगा रखे हैं। ac एनालिसिस करेंगे इसके बाद में, तो उसमें ac वोल्टेज सोर्स का यूज करेंगे अपन। ये जो रेजिस्टेंस है ये आर ई, इसको कपल्ड रेजिस्टेंस बोलते हैं, जो आर ई वन और आर ई टू का पैरेलल का था। ये जो पार्ट है इसको अपन बोलते हैं वी बी ई, यानी voltage between base and emitter. और इसके अंदर जो करंट आएगी वो कितनी है, बेस के अंदर जो करंट होती है वो आई बी, और यहां सी के अंदर जो करंट होती है वो होती है आई सी, और यहां जो करंट होगी वो आई ई। अब आई ई नहीं होगी, आई ई और आई ई, आई ई देखो यहां से आ रही है और आई ई ही यहीं से आ रही है, तो total current will be two I E. ये जो डायग्राम है ये है differential amplifier का सर्किट डायग्राम, और सर्किट डायग्राम की हेल्प से अपन क्या करेंगे, dc एनालिसिस करेंगे। इसका डायरेक्ट करंट का जो विश्लेषण है वो करेंगे अपन। तो सबसे पहले अपन किरचॉफ का वोल्टेज लॉ का यूज करेंगे, केवीएल रूल, तो और इस सर्किट के अंदर करेंगे। यहां अपन लगाएं और इसके अंदर, और ऐसे ही इसके अंदर, इस लूप के अंदर अपन केवीएल रूल लगाएं। तो now using KVL rule, KVL rule, KVL rule अपन लगाएंगे तो इसके अंदर क्या होगा, देखो यहां लगाएंगे तो वोल्टेज कितनी होगी, आर एस इंटू आई बी, इस रेजिस्टेंस के ऊपर वोल्टेज V इक्वल टू होता है आई आर, तो आई कितनी है यहाँ आई बी और आर कितनी है आर एस, तो यहां की जो वोल्टेज होगी वो क्या होगी, R S I B plus यहां voltage V B E, voltage between base and emitter, यहां वोल्टेज, यहां voltage current into resistance two I E into R E plus two I E into R E minus यहां वोल्टेज वी ई ई, तो minus V E E equals to zero. अब यहां अपन वोल्टेज वाले को एक साइड में कर रहे हैं इसको, तो इसको मैं लिखता हूं R S I B plus two I E R E equals to, ये प्लस का हो जाएगा वी ई ई और ये माइनस का हो जाएगा वी बी ई। अब अपन एक रिलेशन जानते हैं कि आई बी प्लस आई सी बराबर होता है आई ई। रिलेशन क्या है, आई बी और आई सी करंट को अपन ऐड करें, बेस करंट और कलेक्टर करंट को, तो वो होता है इक्वल किसके, आई ई के, यानी सबसे ज्यादा जो करंट है वो आई ई है यहाँ। एक रिलेशन अपन और जाते हैं, current factor and beta equals to, current factor जो होता है वो क्या होता है, I C upon I B, ratio of collector current and base current is equal to beta.
और यहां से आईसी की वैल्यू कितनी आएगी, बीटा इंटू आईबी, ये वैल्यू यहां पुट कर दें तो ये क्या बन जाएगा, आईबी प्लस आईसी कितना आएगा, beta into IB, beta into IB equals to IE. और यहां से आईबी अपन कॉमन ले लें तो अंदर बन जाए one plus beta equals to IE. इसको अपन कहते हैं इक्वेशन फर्स्ट। तो आई बी आई ई की जगह क्या लिखता हूं मैं, I B plus I B into one plus beta, I E की जगह लिखता हूं I B into one plus beta. तो ये वैल्यू इसमें पुट करें तो क्या आएगा, one implies R S I B plus two I E की वैल्यू कितनी, आई ई की वैल्यू ये है I B one plus beta into R E equals to V E E minus V B E. यहां से अपना आई बी कॉमन ले लें, यहां से अपना आई बी को कॉमन लें तो बचेगा R S plus two one plus beta into R E equals to V E E minus V B E. I B को मैं क्या लिखता हूं यहां से, यहां से देखो आई बी बराबर, आई बी बराबर क्या लिखता हूं, I C upon beta, I C upon beta. तो आई बी सॉरी आई बी को क्या लिखता हूं, आई सी अपॉन बीटा। तो ये क्या हो जाएगा, I C upon beta into में R S plus two one plus beta R E equals to V E E minus V B E. और देखो यहां से आई सी की वैल्यू निकाल लें, क्योंकि ऑपरेटिंग पॉइंट कौन होता है, आई सी, आगे लगा देंगे अपन क्यू। तो आई सी की वैल्यू कितनी आएगी, आई सी इक्वल्स टू, ये बीटा इसके भी डिवाइड में है इसके भी डिवाइड में है, और ये मल्टीप्लाई में तो डिवाइड में चला जाएगा, तो आई सी इक्वल्स टू हो जाएगा V E E minus V B E upon में आर एस अपॉन बीटा और plus two one plus beta into R E और अपॉन में ये बीटा। तो ये जो वैल्यू आई है ये फर्स्ट ऑपरेटिंग पॉइंट है आईसी वैल्यू। तो dc एनालिसिस अपन एम्पलीफायर के अंदर इस प्रकार से करते हैं। इस फॉर्मूले को अपन थोड़ा सा और भी सोल्व कर सकते हैं।
इस फॉर्मूले के अंदर देखो क्या होता है, बीटा की वैल्यू बहुत ज्यादा होती है वन से। अपन जानते हैं ना कि beta is very very greater than as compare to one, then one plus beta upon beta equals to one, लगभग बराबर आएगा किसके, वन। तो इसको वन लिख दें, one plus beta upon beta को क्या लिखता हूं, one plus beta upon beta को वन, तो आईसी क्या आ जाएगा, IC equals to, IC equals to हो जाएगा V E E minus V B E और अपॉन में आर एस अपॉन बीटा और प्लस ये तो वन हो गया तो two R E, two R E. इसके बेस के ऊपर भी कंपटीशन के अंदर न्यूमेरिकल आ सकते हैं। और अपन क्या कर सकते हैं, यहां here R S upon beta जो है वो बहुत छोटा होगा किससे, टू आर ई से। क्या पता बीटा की वैल्यू बहुत ज्यादा, कम वाली क्वांटिटी के अंदर ज्यादा वैल्यू डिवाइड करोगे तो ये वैल्यू कम होगी, तो इसके कंपैरिजन में तो और भी कम हो जाएगी। तो आर एस अपॉन बीटा है वो इससे कम है, तो इसको इसके कंपेयर में नेगलेक्ट कर सकते हैं। तो आई सी जो है वो क्या आएगा, V E E minus V B E upon में ये नेग्लिजिबल और ये हो गया टू आर ई। ये फॉर्मूला भी सही है। इसको अपन बोलते हैं फर्स्ट ऑपरेटिंग पॉइंट्स। ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। तो ये कोई भी differential amplifier है उसका dc एनालिसिस है, तो dc एनालिसिस में अपने को आईसी की वैल्यू है वो कैलकुलेट करनी है। उसके बाद में नेक्स्ट लेक्चर में अपन करेंगे ac एनालिसिस।